हमारे देश में हर पर्व पर अलग-अलग और नए तरह के कपड़े पहने जाते हैं। शादी हो, पार्टी हो या फिर कोई फेस्टिवल हो तो अलग तरह के कपड़ों का रिवाज है। अगर आपका कोई बिजनेस मीटिंग है या फिर इंटरव्यू है तो भी आप एक अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। तो आज जिस कंपनी के बारे में हम बात करने वाले हैं वो भी गारमेंट्स और तरह-तरह के फैब्रिक्स बनाने के बिजनेस में अपने आप को एक बहुत बड़ा ब्रांड इस्टेब्लिश कर चुकी है। जी हाँ, ये एक बहुत बड़ी एक इस्टेब्लिश्ड ब्रांड है जिसको आप ऑलरेडी जानते हैं और इस कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर हैं रणवीर सिंह। जी हाँ, आपने सही गेस किया है, कंपनी का नाम है siyaram silk mills. Siyaram silk mills की शुरुआत 1978 में हुई थी। हालांकि ये कंपनी शेयर बाजार में स्मॉल कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप 2600 करोड़ है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये कंपनी का वेबसाइट है। तो इस कंपनी के वेबसाइट में अगर आप देखें तो इसके अलग-अलग ब्रांड्स हैं। ये ब्रांड्स क्या-क्या हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह है जे हैमस्टेड, कडीनी, ऑक्सेमबर्ग और siyaram स्मोजो। तो ये जो ब्रांड्स हैं ये इनके वेल एस्टैब्लिश्ड और वेल नोन ब्रांड्स हैं। और साथ ही साथ ये कंपनी न सिर्फ भारत में बल्कि विदेशों में भी अपना सामान एक्सपोर्ट करती है। तो अभी तक तो जो आपने देखा वो तो था कंपनी का एक बेसिक सा एनालिसिस। अभी जो आप देख रहे हैं ये है कंपनी का चार्ट, यानी कि टेक्निकल एनालिसिस। तो ये बेसिकली एक वीकली चार्ट है siyaram सिल्क मिल्स का। अब आप इस कंपनी का डेटा देखेंगे तो आपको ये देखने को मिलेगा कि पास्ट में स्टॉक का जो ट्रेंड था वो अप ट्रेंड था। उसके बाद स्टॉक ने एक डाउन ट्रेंड, बहुत बड़ा, बड़ा सा डाउन ट्रेंड यहाँ पर स्टॉक ने लगाया है। अब धीरे-धीरे स्टॉक का अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो ये इसमें कुछ चेंजेस हो रहे हैं। अब ये चेंजेस को चलिए इसको समझते हैं इस चार्ट के जरिए। तो अब अगर आप देखेंगे तो 2018 के बाद स्टॉक लगातार डाउन ट्रेंड में बना हुआ था। फिर स्टॉक में अगर आप देखें तो लगातार अप ट्रेंड बना हुआ है, यानी कि लगातार इसमें हायर बॉटम्स बन रहे हैं। हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर इसको ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कि स्टॉक का करंट रेजिस्टेंस क्या है और इसके आने वाले समय पे टारगेट्स क्या-क्या बन सकते हैं। ओके, तो इसके लिए हम पहला क्या काम करेंगे, यहाँ पर इसको कैंडलस्टिक चार्ट में कन्वर्ट कर लेंगे। और अब हम अगर देखें, साथ ही साथ हम यहाँ पर वॉल्यूम को भी ओपन कर लेंगे।
अब पहला काम हम ये करेंगे कि इस स्टॉक को एक फिबोनाची टूल के जरिए इसको ऊपर से नीचे तक इसको प्लॉट करने का कोशिश करेंगे। तो इस तरीके से हम इसको प्लॉट कर लिए। अब जैसे ही हम फिबोनाची टूल को प्लॉट करते हैं तो हमको ये देखने को मिलता है जो करंट बॉटम है वो लगभग लगभग आप यहाँ पर वैल्यू देखें तो 0.5 लगभग 441 के आसपास का वैल्यू है। तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है, ठीक है। और अब यहाँ पर अगर नेक्स्ट रेजिस्टेंस देखेंगे और नेक्स्ट फिबोनाची लेवल्स देखेंगे तो वो 0.786 यानी कि 620, 625 के नज़र आते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट target बनेगा, यानी कि 620 टू 630 ये हमारा फर्स्ट target बनेगा। और चार्ट में भी वहीं आसपास लेवल्स हमको दिखाई दे रहे हैं, यानी कि हमारा जो फर्स्ट target यहाँ से बन सकता है वो 620, 630, 650 के लेवल्स पे बनेंगे। एक बार 650 के लेवल्स ब्रेक हो जाएं, यानी कि ये लेवल्स ब्रेक हो जाते हैं, तो हमको जो नेक्स्ट target दिखाई दे रहा है वो है ऑल टाइम हाई इसका जो है 768। तो इस तरीके से हम लोग को पूरा एनालिसिस करना होगा। साथ ही साथ अगर आप इसको और डिटेल एनालिसिस करेंगे तो आपको ये देखने मिलेगा कि यहाँ पर एक inverted head and shoulder pattern भी बन रहा है। हालांकि ये जो पैटर्न यहाँ पर बना है ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, बट अगर आप इस inverted head and shoulder pattern का target भी निकालेंगे तो आपको लगभग इन्हीं लेवल्स के आसपास यानी कि 630, 640 के आसपास आपको target नजर आएगा। अगर स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई रेजिस्टेंस को क्रॉस कर जाता है, यानी कि स्टॉक 767 के रेजिस्टेंस को सक्सेसफुली ब्रीच कर देता है ऑन वीकली बेसिस, तब हम आपके लिए इसी चैनल पर इसका फ्रेश एनालिसिस और इसके न्यू टारगेट्स आपके सामने लेकर आएंगे। और हाँ, अगर आपको लगता है हमारे चैनल पर जो भी कंटेंट्स हैं उससे आपकी एनालिसिस इंप्रूव हो रही है और आप हमारे जो चार्ट्स हैं उसको आप अच्छे से रीड कर पा रहे हैं, तो हमारे चैनल Tortoise Traders को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तब तक के लिए thank you, have a nice day.